तो आज इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D में हम लोग जॉइन करने जा रहे हैं आर्मे मिलिटरी जिसके लिए हम लोग बहुत ही कड़ी ट्रेनिंग और टेस्स देने वाले हैं और इसके बाद हम लोग एक टॉप सीक्रेट मेशन पे जाने वाले हैं जिसमें हमें गौडजि प्रमोशन बेहुश कर देते हैं और उसकी जगे चल जाते हैं पुलिस टेशन जोइन करने के लिए जहां पे हमारी नौकली लग जाती है एस पुलिस ऑफिसर उसके बाद हम लोग बहुत सारे चोरों को पकड़ते हैं लेकिन जिस दिन हमारा प्रमोशन होने वाला रहता है उस दिन ही ये पुलिस वाला जिसका नाम रजत है वो आजाता है पुलिस स्टेशन में तो अगर आपको पहले पार्ट वन देखना है तो उसकी वीडियो आई बटन पर आ रही होगी या फिर उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दियोगी जाके आप वहाँ पे देख सकते हो चालू करते हैं हम लोग पार्ट टू को अरे छोड़ दो सर सौरी अरे माफ कर दो यार गल्ती हो गई मैं तो अच्छी से नौकरी कर रहा था अपनी यार इन सब ने मुझे घेल लिया ये रजत ने मुझे फसाद या बहुत गंदा इसने आके मेरी पोल पट्टी घोल दिये और अब ये सब मिलके मुझे मार रहे हैं इतना बड़ा जूर्म कर दिया क्या मैंने मुझे जेल में डाल गया यार और वो रजजत यार दूसरे थाने में शिफ्ट हो गया भाई आया ही कि यहाँ पे यार दूसरे थाने ही चले जाता मैं अच्छा खासा नौकरी कर तो रहा घ् Zelda फाल तुम्हें फसाद ये जेल के यार रहे हमारे शेहर में भुकम पा रहे है कि अभार देकर निवे रहे है अरहर से अब ये तो गॉडजिल है कि दो यार में शेहर में गॉड़िला हमारे स्टेशन की genya आ रहे है अबे क्या discussion कर रहे हो तुम लोग हम दोनों को तो छोड़ दो पागी सब भाग गए भाई हमारे उपर चड़के नहीं चल जाए वो दोनो ये लोग क्या बाते कर रहे यार अरे हेलो सर इधर सुनो मेरे पास एक plan है देखो अगर आप उस पर गोली चलाने की सोच रहे होना तो गलती से भी ये मत करना वो गोड़ जिल आए ठीक है आपके चाचा का लड़का नहीं है जो आके वो आपसे बाते करेगा वो सीधा आके अटेक करेगा इसलिए ये मत करना अपन उसको डिस्ट्रैट करते हैं ऐसा कुछ करते हैं कि वो रास्ता बदल दे उसके लिए मेरे पास एक plan है वो आप लोग करो जल्दी से एक cannon लिके आओ आ रहे है वो पास आ रहा है आन दो थोड़ा बस चला दो चला दो हाँ बहुत पढ़िया वो देखो मोड़ गया मोड़ गया वो cannon की तरफ मोड़ चुका है एक और चलाओ हाँ अब ठीक है वो गया तो हम लोगों ने यार भगा दिया है उस गौडजिला को दूसरी तरफ मोड़ दिया है अभी के लिए तो हम लोग सेफ है और ये सारे पुलिस वाले मिलके मेरी तारीफ कर रहे है वैसे एक दिन पहले मैं भी पुलिस वाला था बट अब नहीं हूँ लेकिन लोगों ने बोला है कि मुझे कल स्टेशन आना है इनके किसी बड़े ओफिसर है जिनको मुझसे बात करनी है कल चलो यार मेरा दिमाग किसी काम तो आया एक तो हम लोग बज भी गए और उपर से मैं थाने से छूड़ भी गया अब कभी ऐसा नहीं करूँगा यार अब चलता हूं लोगों ने कल बोला है मुझे आने के लिए कई कल मुझे फिर से जेल में पटक नहीं दे यार देख के आऊंगा थोड़ा ठीके तो ग्यारा बज चुके इन लोगों ने बोला था कि ग्यारा बज़े आ जाना इनके किसी बड़े अफसर ने मुझे बुला है या तो मुझे आवार्ड तो नहीं मिल रहा कि मैंने गौडजिला को भगा दिया क्योंकि कल जब हमने इसे बगाए था ना उसके बाद वो शेहर से भार चला गया पता नहीं कहां से आया था लेकिन वो चला गया यार मतलब बिना तोड़ खोड़ करें हमने गौडजिला को हमारे शेहर से भगा दिया है तो हो सकता है उस चीज़ के लिए मुझे अवार्ड मिले अरे बेटा बहुत ही बड़िया काम किया है तुमने मैंने तो सुना कि तुम दो दिन के लिए पुलिस अफसर भी थे वा यार तुमारे लिए मिर पास एक जॉब है तुम आर्मी जॉइन कर सकते हो तुमने वो खुबी है बस तुमें एक टेस्ट देना पड़ेगा क्योंकि अगर तुमने वो कर लिया ना तो तुमारी नौकरी आर्मी में पकी ठीक है तो मुझे कल आर्मी जॉइनिंग का टेस्ट देना है तो इसके लिए मैं कल आऊंगा इन लोगों ने बोला है कि मेरे घर पर ही एक सेटप लगेगा जो कि मुझे कंप्लीट करना पड़ेगा अग क्योंकि इन लोग ने मेरी फिजिकल ट्रेनिंग तो देखी चुकी है अब मुझे ये वाला चैलेज कंप्लीट करके इनको दिखाना है कि भाई मैं गाड़ी भी अच्छे से चला सकता हूं तो चलो फिर इनको टेस्स कंप्लीट करके दिखाता हूं और आर्मी जॉइन करते ह कर चुका हूं ऐसे पहले भी ये रैम्स के ऊपर चड़ना और फिर नीचे उतना इसका मुझे आइडिया है लेकिन आगे जो पंक्खे घुम रहे है ये अभी तक मैंने उतना किया नहीं है तो मैं इसमें कच्छा हूं लेकिन देखते हैं क्या है औरे अच्छा ये ऊपर की तरफ आएगा और ये नीचे की तरफ जाएगा और भाई अभी थोड़ा समझ में आ रहा है अभी ये फिर से उपर आएगा यहां से निकल गए अब मैं आ चुका हूं अगले पड़ाव पर यहां से उपर चड़ना है क्या मुझे लगा गैप नहीं है यहां से सीधा उपर अब यहां पतली सी क्या लकड़ी लगाईए इसको पार करना है अरे या नहीं अरे नहीं वाइक अटक गई यार फिर से आया हूं भाई मैं मतलब पूरा स्टार्टें से करका आयो क्योंकि मेरी बाइक अटक चुकी थी इन लोग ने बोला है कि ट्राय मैं कितना भी ले सकता हूं बस मुझे यह टेस्ट जो है यह कंप्लीट करना है पिसली बार यहीं अटका था मैं इस बार अच्छे आगे फिर से पंखा लेकिन इस बार लेटा हुआ है जमीन पर हेलमेट पहन लिया है मैंने मुझे लग रहा है कि सेफ नहीं है यह यह पंखा जब निकल जा रहा है तब मुझे निकलना है ठीक है समझ गया हूं इतना तो और फिर मुझे अबे रुक जा अरे चलान दे अरे अरे यार बज़ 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 गया पंखे पर चड़ गई थी मेरी बज़ गया पज़ गया अगला यह क्या कोई दिखाईन दे रहा मुझे यह पेड क्यों घाल यहां आगे रस्ता है कि नहीं है अचा रस्ता बगल वाले में मैं मैं वह सोकूं बाई इतने दूर जाएगी कैसे बाई शायद यहां से रस्ता ओके यह वाला है ना ठीक है चलो इस पर चड़ाते हैं भाई यहां पर इतने पौधे क्यों लगा दिये कुछ दिखाई नहीं दे रहा है मेरे को तो आगे पंखे के आगे जंप है कि क्या है भाई कुछ समझे नह कुछ नहीं है यह तो सीधी आ जाएंगे कल लिया कल लिया कल लिया चलो यह करते हैं यहां पर थोड़ी तेड़ी जमीन है लेकिन मैं कर दूंगा फिर आगे यह पंखे हैं उसके बाद भाई मुझे बिल्डिंग पर चड़ानी है गाड़ी इस साइट से नहीं जाना ना एक फिर से पेड़ लगा दिया यहां रसता है कि नहीं अच्छा है मुझे दिखा ही नहीं था अभी मैं नीचे कुछ जाता चलो यहां पर जंप होकी शाय से उसके बाद पंखे को भी क्रॉस करना है लेकिन ज्यादा तेज नहीं बजिया यार आज किसमत अच्छी है बहुत बा बास अब क्या है यहां पर जंप है कि कुछ भी नहीं है अच्छा कुछ भी नहीं यह फालतु ही लगा के रखा है यह पंखा और बचा और आगे पेड़ वेड़ है गड़ा तो नहीं ना भाई बीच में देखके जाना पड़ेगा अचानक से गड़ा नहीं आ जाए यहां दस भी नहीं कुछ चलो यह भी कर दिया ओके हो गया है थोड़ा सा बचाय बस हो गया यह लास्त हमारा बचा यहां पर गड़ा तो नहीं एक बार देख लूँ नाई नाई सीधर रास्ता भाई मैंने कंप्लीट कर दिया पुलिस छोड़ो मैंने आर्मी का टेस्ट किया है अभी हम लोग को अगले एक हफते तक आर्मे ट्रेनिंग करनी है क्योंकि आर्मे वाली जो ट्रेनिंग है वह बहुत ज्यादा टॉफ रहती है क्या टॉफ ट्रेनिंग है भाई आज हमारा एक हफता कंप्लीट हो चुका है और कल से मैं मिशन्स पर जाओंगा क्या वह गौडजीला अंडे दे के चला गया अरे नहीं यह राज आज मालून चल रहा है कि वह जो गौडजीला धाना वह गया तो शहर से लेकिन जाते जाते अंडे दे के चला गया भाई और दो अंडे और हमारे शहर के साइंटिस्ट का प्रेडिक्शन है कि आज वह अंडे में से चोटे डाइनसौर्स या गौडजीला है जो सकते हैं तो चलते हैं जल्दी से लेकिन उनको सिफ हमें स्टिकी वाम से फोन ना है अगर किसी और एक्स्टरनल फोर्स से वह तूटते हैं तो हो सकता है कि वह मिनी गौडजीला पहार आ जाए भाई अगर गलती से ट्रेन अब है ट्रेन तो निकल गई अरे यार यह क्या हो गया भाई य यह नहीं हो सकता मुझे स्पीड बढ़ा रही हो कि इस ट्रेन से पहले मुझे उस अंडे पहुचना है चलो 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 ज्यादा टाइम है अपने पास ट्रेन फूल स्पीड में आ रही है वह अंडा यहीं कहीं होना चीए न्यूस में तो यह दिखाया था मुझे अंडा जो एना वो भाई जुरासिक पार्क के अंदर है और गलती से डाइनोसार्स को उसकी सुघंद आ गई और उसके पास चले गए तो भाई उसको फोर्ड देंगे जो कि बिल्कुल भी सही नहीं होगा वैसे मैंने डाइनोसार्स तो हमारे यहां भी है भाई लेकिन क्या पता इसमें से जो निकले वो बहुत ज़्यादा ही घतर नाग हो इसलिए मुझे उसको ढूंड के जल्दी से फोर्ड देना चाहिए ओके यह अंडा भी मुझे मिल चुका है मैंने स्पिस्टिकी वाम लगा दिया है और इसको भी फोर्ड दिया है फाइनली हम लोग सेफ है जाके अब मैं जल्दी से पुली स्टेशन में यह रिपोर्ड देता हूँ मुझे तो लग रहा है भाई आज पहले ही दिन मेरा प्रमोशन हो जाएगा मैंने इतना बड़ा काम किया है अरे एक दिक्कत हो गई है अभी हमारे आफिसर्स ने पता लगाया है कि आज पास एक और अंडा है और वो बस आदे घंटे में फूर्डने वाला है उससे पहले तुम्हें पहुच के उस अंडे को डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा इसलिए मैं तुम्हें सप्लाइ दे रहा हूँ एक हिलिकॉप्टर का ऊपर से देखो जल्डी से वो अंडा कहा है और जल्डी से उसको फोड़ो जाके जाओ जल्डी अभे यार ये कहां फसा दिया वो अंडा कहा मिलेगा मुझे मुझे बोला गया है कि मुझे एरपोर्ट जाना है जहां पर मेरा वीट कर रहा है आर्मी हेलिकॉप्टर और उससे मुझे जाके ढूंड़ना है वो अंडे को चलो मैं पिलकुल रेडी हूँ मैंने बैग में पैरशूट भी भल लिया है क्योंकि मुझे उपर से जंप मारनी है आर्मी हेलिकॉप्टर भी तयार है हमारा पाइलिट भी यहीं पर अरे भाई आर्मी इतना मुश्किल होता है क्या मैं हवा में आसमान की उचाईयों में हूँ भाई मैं आसपा छुड़ों मैं नीचे नहीं देख पारा मुझे इतना डल लग रहा है लेकिन करना तो पड़ेगा इस हर को बचाने के लिए कहा है वो अंडा यार दिखी नहीं रहा इस सैड भी नहीं है ना ही इस सैड है सामने ओ देख गया अब यह क्या हो रहा है इस में से तो कुछ बहार आने वाला है अरे यार मुझे जल्दी पहुचना होगा अरे पाइलेट जल्दी लो जल्दी लो वहां पे वो शायद से अंडा हैच होने वाला है मुझे लग रहा है ओके तो मुझे अब जंप मारनी होगी पैरशूट खुल गया भाई एक बार में घुल दिया मैंने चलो चलो जल्दी उस अंडे के पास पहुचता हूँ उसको मुझे जल्दी डिस्ट्रॉय करना ही होगा हैं ये क्या हुआ अब ये अंडा तो अल्रेडी तूटा पड़ा है ये कब हुआ मतलब की वो बाहर निकल